इस वीडियो में जो टोपिक अब हम स्टड़ी करने जा रहे हैं that is B2B Commerce रियल्टी में ये टोपिक E-Business का एक पार्ट है अगर आप E-Business का complete topic स्टड़ी करना चाहते हैं तो मैंने आपको इसी वीडियो की description box में एक लिंक दिया हुआ है आप चाहें तो वीडियो देख सकते हैं हम बात कर रहे हैं B2B Commerce की ये business की एक ऐसी activity है जिसमें दो business firm या दो business unit आपस में transaction करती हैं पर ये transaction होती कैसे है? electronic form में होती है ये लोग electronic transaction करते हैं समझ लीजिए internet के तरू, computer के तरू तो इस transactions में क्या हो सकता है? काफी सारी activities हो सकती है like मालो product की information लेनी है inquiry करनी है तो कर सकते है order देना है product के बारे में तो दे सकते है payment लेनी है या payment देनी है तो ये सारी activities internet के तरू होती है अब बात आती है कि इसका example क्या हो सकता है? for example, दो business है business number one, business number two ये business raw material supply करता है ये business क्या घरता है? production activity करता है अब इसको production करने के लिए काफी जगा से कच्चा माल खरीदना पड़ता होगा तो ये business two अगर business one से online transaction करता है goods की inquiry करता है product खरीदता है, order देता है payment करता है तो ये activities definitely दो business के बीच में हो रही है ये activities दो business के बीच में हो रही है तो इसलिए हम इसको B to B commerce कह सकते है मैं एक बात आपको फिर से बोल रहा हूँ इस activity के अंदर हमको ध्यान रखना है कि दोनो business होने चाहिए चाहे पहले वाला supplier है चाहे दूसरे वाला producer है तो दोनो ट्रांजेक्शन दो business के बीच में होनी चाहिए